सोई हीत बंधो मोही भावे कवीर साहिब कहते हैं जात कुमारग मारग लावे वही भाई है वही सक्खा है वही हमारा हितेशी है जो हमें कुमारग से मोड़ कर सत्मारग में चलने की शक्ती प्रदान करें हमारी बराईयों को दूर करके हमको एक अच्छा इंसान बनाने के लिए प्रयास करें हमारे अंदर जो नसा देशन की यादत है उनको खत्म करके जो हमें शानदार जिंदगी जेने का तोफ़ा प्रदान करें वो मेरा बंधू है वही मेरा सक्खा वो मेरा सक्खा नहीं है दोस्त नहीं है जो मुझे दारू पीना सिखाता है जो हमारा सारा खेल बिगाड़ने में लगा है वो बंधू नहीं वो शत्रू है याद रखना भगवान स्री राम ने हनुमान जी को भी अपना भाई कहा था लेकिन भीवीशन ने अपने भाई रामण से दूर हो करके रामण कैसे मरेगा यह उपाई राम को बताया था रामण ने जीतना अपमान अपने भाई भीवीशन का किया था सायद उतना अपमान रामण ने और किशी का नहीं किया था रामण जैसे भाई मत बनो अन्य था आपका भाई कोई भीवीशन बनेगा और आपकी मरने का उपाई बताएगा और भीवीशन जैसे गद्दार भाई भी मत बनो भीवीशन भी गद्दार है एक लात में ही नाराज होकर के भाई को मरवा डला इस्तरे की गद्दारी भी मत करणा वफादार भाई बनो लेकिन भीवीशन की मजबूरी हो गई है क्योंकि रावण ने लात मार कर भीवीशन को अपने राज्य से निकाल दिया तो भीवीशन के पास कोई आफसन बचा ही है रावण उसे कहते हैं जो ना पतनी की सुनता है ना भाई की सुनता है ना किसी की अच्छी बात मानता है अंगत समझाने जाते हैं उनकी भी नहीं सुनता है उसका नाम रावण जोनोंने रावण का रोल अदा किया था उनकी ये म्रत्व हो चुकी है लेकिन वास्तों में वो आदमी ने रावन का रोल दिखाना भी कोई आसान नहीं था उसने पूरा रावन का ही पूरा चरितार्थ कर दिया वो लंका का रावन भी मर चुका है और ये जो रावन का रोल दिखाया था उसकी भी मृत्तु होगी जिन्होंने राम का रोल अदा किया था हो गई मृत्तु की नहीं हुई अभी नहीं हुई अच्छा लंका वाला रामण मरा है ये भी बच गया है चलो ये बच गया है तो इसको भी अभी फाइनल हो जाना चाहिए लेकिन मैं उसको धन्दिवाद देता हूँ रामानंद शागर की रामयन क्योंकि हर आदमी रामयन पढ़ नहीं सकता है पर रामयन का सेरियल देख करके बहुत ग्यान हुआ है केवट ने और उसकी पतनी ने भगवान के कैसे चरण पखारे कैसे भीविशन को राम ने शरणागत बनाया है अंगद की कैसे रच्छा किया है शुग्रिव को कैसे हेल्फ दिया है बाली को कैसे निजधाम पहुँचाया है राम ने काम तो सबसमझदारी से किया है राम भगवान का काम जितने आतताई थे राच्छस थे आतंकवादी थे चिरित्रहीन थे उनको एक एक करके बद करके निजधाम में अस्थान दिया है आज वही काम उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री वाननी आदितिनाथ भी कर रहे हैं तेरा चौदा सो राच्छसों को निजधाम पहुँचाया है बड़े बड़े रावन को उन्होंने सिलंडर पिया है वाजित्तम वो भी राम का रूप भी है हनुमान का रूप है इतना शाहसी दखती है एक माला पहने है सादू की भेश भूसा है हस्ता कम है बहुत बुद्धमान है ब्रिलियंट है फर्स्ट डिवीजन है फर्स्ट डिवीजन टापर है MSC साहसी विश्वासी प्रकाशी विकाशी ऐसे महान मुख्य मंत्री को ब्यासबादी आशिरबाद दे रही है धन्य हो आदितिनात जी मेरी और देख रहे हैं कि इतना कि कोमल संद कहां से आया है सोच रहे हैं क्या करो देखो ये स्क्रीन में दिख रहे है हाँ हाँ जब जब हो ही धर्म की हाले बाधनी अशुड अधमे अधिमानी तब तब प्रभुधरी मनुझे शरीरा दिसिप्लीन तब तब प्रभुधरी मनुझे शरीरा बाहर तुरंद बाहर हरा ही शकल सजन भाव पीड़ा जब जब हो ही हर्म की हाले बाधनी अशुड अधमे अधिमानी तब तब प्रभुधरी मनुझे शरीरा हरा ही शकल सजन भाव पीड़ा मंगल भावन अमंगल हारी मोश में नाथ कौन अपनारी मंगल भावन अमंगल हारी मोश में नाथ कौन अपनारी जब तुम धर्म की अस्थापना करते हो तुमारे अंदर राम की शक्ति काम करती है तुम राम रूप हो उस समय जब तुम धर्म की रच्छा के लिए शंघर्ष करते हो तुमारे अंदर कृष्ण का सामर्थ काम कर रहा है तुम कृष्ण रूप हो उस समय और जब तुम आतंक फैलाते हो सज्जनों को सताते हो धर्म की हानी करने में लग जाते हो तब तुमारे अंदर रावण का प्रभाव जलपने लग जाते हो बाली का प्रभाव जब तुम अन्याय अनीती पर अनाचार दुराचार भरष्टा चार चरित्र हिंता के कर्म करने लग जाते हो मान समंचली अंडा नसा सराब खाने पीने लग जाते हो जब तुम अपने भाई के साथ में भी दुरुबयोहर करने लग जाते हो उस समय तुम रावण का रोल अदा करते हो उस समय तुम कंस का रोल अदा करते हो और उस समय तुम बाली का रोल अदा करते हो इसलिए याद रखना आज भी लोगों के बीच में राम भी है, क्रश्न भी है, बाली भी है, अंगद भी है जैसा तुमारा कर्म है वैसा तुम को उपाधी मिल जाती है इसलिए राम रुब बनो कभी राम बने के, कभी शाम बने के, चले आना कभी राम बने के, कभी शाम बने के, चले आना जै कबीर जै वहावीर जै बुद्ध और जै गुरुनानक देव जै बेवेका नंद जै जगत गुरु शंक्राचार सम्हान पुरसों की जै छमा देव जै प्रेम देव जै विशाल देव जै गुरुमन देव कभी राम बने के कभी शाम बने के चले आना गुरुजी चले आना ये संद महात्मा धर्म की रच्छा के लिए इन्हों ने जीवन दान किया संदों को अपना इस महत्त पुरुनकारी को समझना चाहिए आप केवल खाने पीने सोने के लिए साधू नहीं है आप बहुत बड़ा काम कर रहे हो माया की नीद में सोय हुए जीवों को जगाने का काम कर रहे हो बराईयों में फसे लोगों को दुखी लोगों को सुखी करने का काम कर रहे हो बराईयों से दूर करने का काम कर रहे हो भटके उहीं लोगों को राष्टा बताने का काम कर रहे हो और घर घर की कले कलेश को मिटाने के लिए सत्संग को फैलाने का काम कर रहे हो इसलिए सादू संत का बहुत बड़ा महत्परण स्थान होता है और सादू संत को ये महत्परण कार करने के लिए पूरी दुनिया वालों को धन्यवाद देना चाहिए शुब काम ना करना चाहिए कि हे संत देवता तुम्हारी जय हो शंत देवता कोई शाधरण नहीं घर की मोह ममता भी मत करो काम बासना के उत्तेजना में भी मत फसो ये मोह के जाल में भी मत फसो कुछ नहीं होगा ये संसार के करोड़ो अर्बो लोग सब काम बासना के कीड़े बने हुए है लोब के चक्कर में फस करके ना मालूम कितना पाप कर रहे है और ना मालूम कितना लोग हैंकार के चक्कर में फस करके टक्कर मार रहे है आप अपनी बरवादी मत करो हे शंत देवताब महान हो आप दूसरों का भी काम प्रोद लो मोह का कचड़ा मिटाने वाले हो आप दूसरों के जीवन को धन्न करने वाले हो आप अपने जीवन को सभाल कर रखो क्योंकि याद रखना जाडू अगर समल गया तो कचड़ा सब साफ हो जाएगा और जाडू खुद ही तूट कर कूड़ा बन गया तो कचड़ा कौन साफ करेगा इसलिए जाडू जैसे सफाई करता है ऐसे पूरी दुनिया के लोगों का मेल्सम साफ करने वाले हो कचड़ा साफ करने वाले हो लपड़ा साफ करने वाले हो जगड़ा साफ करने वाले हो ये शंत देवता अपनी शक्तियों को जागरत करो और पूरी दुनिया का कल्याण करो प्रभूजी चले आना बहुत बड़ा काम है लोग समस्ते नहीं है जिस गुरूजी दौरा करोडों लोगों को संदेश मिल रहा हो प्देश मिल रहा हो ग्यान मिल रहा हो कल्यान हो रहा हो माया मोह की नींद में सोई है करोड़ों लोगों की नींद तूट रही हो लोग जिंदगी जीने की कला सीख रहे हो ऐसे गुरू की सेवा करने वाले को भी बहुत पुन्ने पराप्त होता है उनको अगर एक गिलास दान किया है एक गिलास पानी पिलाया है उनको भोजन खिलाया है वह लोग भी महान होते हैं धन्ने होते हैं क्योंकि उनके हाथ का बना हुआ भोजन नास्ता फल फ्रूट खा करके वो गुर्देयों पुरी दुनिया के कल्यान का काम कर रहे है इसलिए ये रामा दल है राम की सेवा करने वाले लोग भी महान थे आज हनुआन की पूजा होती है कभी राम बढ़ने के कभी शाम बढ़ने के चले आना गुरुजी चले आना जैसे विशाल देव हुए उनकी सेवा में स्री छमा देव, गुर्मन देव, श्री अमान देव, श्री आग्या साहव, श्री, श्री श्री प्रेम सहब और कितने सहब जिनके नाम काउंटिंग कराना मुश्किल है से पचास साथ संत महात्माई उने जुड़ करके विशाल जो दो कि इसे सब्टेकर में चले आना कि जह आने क्रूद रहने आ कि शेवा करते थे इनका खोटू इसक्रिम पर आ रहा कितने महान संद थे इनका एक एक फद और छंद प्रवंद पढ़ो तो आपको आशुआ जाएंगे ये क्या बोलते थे इनकी करोणा माई बानी कविताएं ऐसी बिजित्र है ये कहते थे क्या कहते थे विशाल देव से चित में होके मंगन जो तुरुटी रह गई वो मेरी भूल है क्योंकि सुनने मेरा खी कशरबालपन आप सद्गुरु सकल संत जन हंस हैं मुझको लगाए रहेंगे शरन आप सद्गुरु सकल संत बोलते हैं मैंने ठीका लिखा ब्याक्या कि आप गरंथ लिखा आपने जो सुनाया उसको मैंने सुना जो उसमें गलती रह गई मेरी भूल है बुद्धी ने काम नहीं किया आपकी भूल नहीं है गुर्देओ मेरी भूल के कारण उसमें लिखने में चूप हुई है छमा करना मुझको शरण में लगाये रहना ऐसे ऐसे सिष्टों ने विसाल देओं की सेवा किया है याद रखना महान पुर्षों की सेवा करने वाले भी लोग महान होते हैं इसलिए उनकी सेवा में टटे रहना चाहिए इधर उधर बिचलित नहीं होना चाहिए दाश्टी का लिखा चित में होके आप जैसे कौमल संत को रिजाने के लिए एक गुण मुझे में नहीं है शद गुरू कर ना करम एक गुण मुझे में नहीं है बोलो बोलो अज्यान मेरा नाश दो है सद गुरू करुणा करम ज्यान बोध प्रकाष दो है सद गुरू करुणा करम ग्याने गुरू के बास में ग्यान को प्राप्त करने के लिए आना चाहिए गुरू से धन की जाहत मत रखो गुरू से भक्ती प्राप्त करो बैराग प्राप्त करो ग्यान प्राप्त करो गुरू से फैसिल्टी की जाहत मत रखो और वहाँ जो भी मिला है खेचड़ी खाने को तो भी कच्छा है खीर मिले तो भी अच्छा है चटनी मिले तो और भी अच्छा है कभी बरत रहना पड़े तो भी अच्छा है गुरू के जए खाने पेने की बेवस्था तो संसार में बहुत मिल जाती है लेकिन जिन्दगी जीने की कला संसार में नहीं मिलती है ऐसे गुरू की शरण में हम ग्यान लेने के लिए आए है वहाँ धन लेने के लिए नहीं आए है इसलिए गुर देओ छमा देओ तुम धन्यो ग्यान दो बैराग दो भक्त दो मुक्त दो जिन्दगी जीने की सक्त दो आपके चरणों में बार बार नमन हो बार बार नमन हो